सभापती महुदय स्टेटमेंट जो है बारत सरकार का वो नित्यानन जी ही बताएंगे मगर मैं कुछ चीजों की स्पष्टता करने के लिए आपकी अनुमती से इस सदन के सामने खड़ा हुआ सबसे पहले इस गटना में जितने भी लोग हताहत हुए हैं जो गायल हुए हैं वो सभी के परिवारजनों के साथ मैं मेरी संद्वेदना व्यक्त करना चाहता हूँ और बड़े दूख के साथ आज मैं उनके प्रती अपार संद्वेदना के साथ इस सदन में खड़ा हुआ हूँ जैसा मैंने पहले कहा कि सरकार की ओर से जवाब स्री इत्यानंद राही देने वाले हैं जब यहां पर एक गंटे की चर्चा आपने अनुमोदीत की तब मुझे था कि आज का दिन साइद रादनिती से परे रहेगा इस पर रादनिती टिका टिपणिया नहीं होगी खेर उद्येश से या जानकारी के अभाव से कुछ टिपणिया भी हुई और कुछ सदन को पुरा देश देखता है इसलिए देश के सामने कोई गलत फेहमी न हो जाए इसलिए मैं सपश्टता करने के लिए खड़ा हुआ दो सार उपन हुआ या जानकारी के अभाव में मुझे मालूम नहीं है मगर मुझे सपश्टता करने है मनने महोद है आपके माध्यम से सदन से और सदन के माध्यम से पुरा देश को अल्ली वर्निंग अल्ली वर्निंग अल्ली वर्निंग बोलते ही गए अंगरेजी में जितने भी गंभीर प्रकार के सब्द है अपने बासन में डाल कर इसको बताया गया मैं सदन के सामने सपश्टता करना चाहता हूँ 23 जुलाई को केरल सरकार को अल्ली वर्निंग भारस सरकार की और से दे गई दी गई थे 23 जुलाई को 7 दिन फेले फिर 24 गो गई फिर 25 गो गई 26 तारीक को मानिवर एक कहा गया कि 20 सेंटिमीटर से ज़्यादा बार्सा होगी बारी बार्सा होगी लैंड स्लाइड होने की संभावना है मड़ भी रश होकर आ सकता है और लोग इसके अंदर दबकर मर भी सकते हैं मैं एक कुछ कहना नहीं चाहता है था मानिवर बार्सारकार की अर्ली वर्निंग सिस्टिम पर सवाल किये गए इसलिए मैं कहता हूँ प्लीज लिसन अस प्लीज लिसन अस मत चिलाइए प्लीज रीड इट जो वर्निंग बेजा है उसको पढ़िये जरा और इस देश में कई राज्य सरकारे ऐसी हैं जिन्होंने इस प्रकार की वर्निंग का उप्योग करकर जीरो कैजूलिटी डिजास्टर मेनेजमेंट किया है मैं औरी सार राज्य सरकार के लिए भी उस वक्त हमारी नहीं थी नवीन बाबू की थी हमने साथ दिन पहले साइक्रोन का एलर्ट बेजा सिर्फ एक वक्ती मारा गया वो भी गलती से मारा गया गुजराज सरकार को हमने साइक्रोन का एलर्ट तीन दिन पहले बेजा एक पसू भी नहीं मरा साथ मगर मैं बड़ी विनम रता के साथ कहना चाहता हूँ कि आप जो गिसे पिटे सब्द यहां लेकर आए हैं और डिमांड ही करते जा रहे हैं अल्ली वर्निंग सिस्टिम है भारत सरकार ने 14 के बाद अल्ली वर्निंग सिस्टिम के लिए 2000 करोर रूपया खर्च किया है और इसको साजा किया जाता है मानेवर साथ दिन पहले हर राज्य को सुचना भेजी जाती है और वो सुचना साइट पर सबके लिए भी उपलब्द है मानिया सांसदों के लिए भी उपलब्द है मगर पुछ लोगों को है कि यहां की साइटे खोलते ही नहीं वीदेश की ही खोलते है तो अब वीदेश में तो इसकी अल्ली वर्निंग सिस्टिम आए गी नहीं साइट देखने ही पड़ी कि मानेवर मानेवर वर्षा एक मीट अब सुनो भाई मैंने ज्यान से आपको सुना है इस तरह से नहीं चले गाए इस सदन है फेक्शन फीगर से डिटेल सार बिंग इंपार्टे मानेवर मैं तो उस उद्देश ते ही कहता हूँ इसको सुनकर सभी राज्य अलर्ट हो अर्ली में अलर्ट हो जाए मेरा किसी को ताना लगाने का आशा है नहीं है वर्षा के लिए अर्ली वर्णिंग सिस्टिम है हीट वेर के लिए है तूफान के लिए है चक्रवाद के लिए है यहां तक बीजली के लिए भी early warning system है जो 10 मीट पहले बीजली अक्सांस रिखांग के साथ कहा गिरेगी वो सिधा कलेक्टर को इन्फर्म करती। मगर इसका कोई जिक्रा नहीं करा है। मैं तो मानता हूँ जानकारी का अभाव होगा। जानकारी का अभाव है तो भी ठीक नहीं है और रादनीती है मनेवर तो बहुत लुख़त है। मनेवर कई सारे राज्यों ने इसका उप्योग भी किया है और परिणाम भी आ है। और इस अल्री वर्निंग सिस्टिम के तहट मैं आज सदन को बताना चाहता हूँ तेईस तारिक को ही मेरे ही अनुमोधन से नो एंडी आरेप की टीमे केरल के लिए लड़वाना हो गई थी कि वहाँ लेंड्सलाइड आ सकता है। भारेश सरकार ने नो एंडी आरेप की टीमे विमान से वहाँ भेजी मैं पूछ सकता हूँ माने वर इतना मुझे पूछते हैं सारे लोग केरल सरकार ने क्या किया अनि अनधी को लोग रह रहे थे नहीं रहे रहे थे मगर वलरेवल सिचुएशन तो थी इनको सिप्ट किया किया गाया है बाद में किया गाया है जितना बोलोगे उतना नुकसान होगा मैं बोलना नहीं चाहता परन्तु जब आप आरो आरो पात्मक तरीके से बात के तो मैं सांती से यहां बैठका सुनने ही आए मैं आज आपके माध्यम से कहना चाहता हूं कि अल्ली वर्निंग सिस्टीम नरेंद्र मोदी जी 2014 में प्रदान मंत्री बने 2016 से यह प्रोजेक्ट चालू हुआ और 23 तक दुनिया की सबसे आधुनिक अल्ली वर्निंग सिस्टीम कहीं पर है तो भारत में और इसका साथ दिन पहले साथ दिन पहले इसका अनुमान देने वाले चारही देशे उसमें से एक भारत है मगर उसको पढ़ना पड़ता है डिमांड करने से कुछ नहीं होता मानेवर जो उन्होंने कहा कि वह डिजास्टर के पैसे रिलीज करने का राज्य के साथ पास अधिकार नहीं है वो गलत है मानेवर मैं इसकी भी स्पष्टा करना करते आता हूं क्योंकि सदन का रेकोर्ड स आप रहना चाहinkों स्द्रale Ф में 10% रासी कोई भी राजय अपने हिसाब से अपनी गाईडलाइन से इस्यू कर सकता है और 100% रासी भारत सरकार की जो गाइडलाइन इस्यू हूगी है गाईडलाइन इस्यू के किसी भी पर्मिसन की भारत सरकार की जरूरत नहीं है गाईडला के पैसे हैं और कोई हेड के अंदर तो खर्च नहीं हो सकते हमें इतना तो चेक एंड बैलेंस रखना पड़ेगा तो फिर भी दस प्रतिसाथ खर्च तो डिजास्टर के नाम से कुछ भी आप करें कोई नहीं पूता है 90 परसंट खर्च आप गाइडलाइन के हिसाब से डिजास्टर के लिए बारत सरकार की कोई परमिसन लेने की जरूरत नहीं और बंगाल का भी कहा मनेवर डिटेल स्टेटमेंट नित्यानन जी पड़ेगी मतलब मैं स्ट्रक्चर स्टेटमेंट नहीं दे रहा हूं सिर्फ पश् किये हैं और जीस प्रकार से इनके खर्च का हिसाब आता है इस हिसाब से रिलीज होते हैं उसमें से 4,619, 4619 करोड रुपया हमने रियंबर्स कर दिया है मगर वहां थोड़ा प्रॉब्लेम है हिसाब बेजने में अब वो तो मैं अच्छे से नहीं कर सकता है बंगाल नहीं कर देना पड़िया एकाउंट देना पड़ता है तो सरकार है को पोलिटिकल पार्टी नहीं है न सरकार के कुछ रूल्स होते हैं रेगूलेशन होते हैं अकाउंटिंग सिस्टीम होती है एजी का वडिट होता है हम किसी को नहीं मानेंगे ते थोड़ी तकलिफ आएगी मगर द इसलिए 23 तारिक को हमने NDRF की 9 बटा लेने वहाँ पर हमने बेद दी थी और 3 कल रवाना करी है NDRF की बटा लेने उतरने से भी अलर्ट अगर हो जाते तो काफी कुछ बच जाता है वगर मैं किसी पर दोसार उपन नहीं करना चाहता हूं यह समय है केरल की सरकार के साथ खड खड़ा रहने का और जोन लोगोन की हानी हुए उनके साथ खड़ा रहने का मैं सदन को विश्वास दिलाना चाहता हूं इरिस्पेक्ट वपार्टी पॉलिटिक्स नरेंद्र मोधी सरकार केरल की जनता और केरल की सरकार दोनों के साथ चट्टान की तर खड़ी रहेगी किसी झोथेंशेया का मैं तर खड़ाल ही म signs विश्वास जगवार्टी रहे उख श्यागमा सदन के साथ चाहता हूं उल त मैं व्श्वास नरेंद्र मोधी सावलिक्स